Hello friends, welcome to teaching glow में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में देखने वाले हैं Bhartiye samvidhan के महत्वपूर्ण भागों को, जो कि आने वाले किसी भी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको हम बता दें कि इस चैनल पर काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं आ रहा था कुछ कारणों के कारण। तो फ्रेंड्स, आज से अब रेगुलर वीडियो इस चैनल पर आपको general knowledge समेत मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जो भी वीडियो आप तक आए तो पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, आइए देख लेते हैं Bhartiye samvidhan से महत्वपूर्ण भागों को। तो फ्रेंड्स, पहला भाग है संघ और उनका राज्य क्षेत्र। पहले भाग में संघ और उनके राज्य क्षेत्र का उल्लेख है और इसमें अनुच्छेद एक से चार तक इसका उल्लेख है। भाग वन का उल्लेख एक से चार तक है। फ्रेंड्स, अगला है भाग दो। भाग दो संबंधित है नागरिकता से और फ्रेंड्स, भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक नागरिकता से संबंधित नियम है। भाग तीन, भाग तीन में फ्रेंड्स मूल अधिकार आता है और मूल अधिकार अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक है। अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मूल अधिकार का उल्लेख है भाग तीन में। और फ्रेंड्स, भाग चार में राज्य के, राज्य की नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है और भाग चार अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक है। फ्रेंड्स, भाग चार के क में मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है और यह अनुच्छेद इक्यावन के क में वर्णित है। फ्रेंड्स, अगला भाग है भाग पाँच। इसमें उल्लेख है संघ। संघ का उल्लेख भाग पाँच में है और भाग पाँच में अनुच्छेद बावन से एक सौ इक्यावन तक आता है। तो फ्रेंड्स, भाग पाँच में अनुच्छेद इक्यावन से एक सौ इक्यावन तक आता है, इसे याद जरूर रखें। फ्रेंड्स, अगला है भाग छः। भाग छः में निकाल दिया गया या निरस्त कर दिया गया तो अनुच्छेद एक सौ बावन से एक सौ इक्यावन तक, सॉरी अनुच्छेद एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक इसका उल्लेख है। फ्रेंड्स, अगला है भाग आठ। भाग आठ में संघ राज्य क्षेत्र का उल्लेख है और भाग आठ दो सौ उनचालीस से दो सौ बयालीस तक इसका वर्णन है अनुच्छेद में। फ्रेंड्स, भाग नौ पंचायत से संबंधित है और सातवें संशोधन द्वारा फ्रेंड्स निरसित उपबंध दो सौ तैंतालीस भाग नौ संबंधित है। तो अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में पंचायती राज का उल्लेख किया गया है। फ्रेंड्स, भाग नौ के क में नगरपालिकाएं हैं और भाग नौ के ख में सहकारी समितियां का उल्लेख किया गया है। फ्रेंड्स, भाग दस में अनुसूचित जाति तथा जनजातीय क्षेत्र का उल्लेख किया गया है और यह अनुच्छेद दो सौ चौवालीस से दो सौ चौवालीस के क तक उल्लिखित है। फ्रेंड्स, भाग ग्यारह, भाग ग्यारह में संघ और राज्यों के बीच का संबंध का उल्लेख किया गया है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट देख लेते हैं भाग बारह, इसमें वित्त, संपत्ति, संविदा और वाद विवाद का उल्लेख किया गया है भाग बारह में, और यह अनुच्छेद दो सौ चौंसठ से तीन सौ के क तक उल्लिखित है। फ्रेंड्स, भाग तेरह, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागमन, यानी कि फ्रेंड्स यदि कोई व्यक्ति व्यापार करना चाहता है, वाणिज्य या समागमन, तो भाग तेरह में उल्लिखित है, वो भी भारत के राज्य क्षेत्र के अंदर। फ्रेंड्स, यह अनुच्छेद 301 से 307 तक उल्लिखित है। और फ्रेंड्स, भाग चौदह में है संघ और राज, राज्यों के अधीन सेवाएं। फ्रेंड्स, अगला भाग है भाग चौदह के क, जिसमें अधिकरण का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है भाग पंद्रह। तो फ्रेंड्स, भाग पंद्रह में निर्वाचन का उल्लेख किया गया है और यह तीन सौ चौबीस से तीन सौ चौबीस से अनुच्छेद तीन सौ उनतीस तक में उल्लेख किया गया है निर्वाचन। नेक्स्ट है भाग सोलह। तो यह कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध का उल्लेख किया गया है इसमें। फ्रेंड्स, अगला है भाग सत्रह, इसमें राजभाषा का उल्लेख किया गया है, जिसमें राजभाषा में फ्रेंड्स देवनागरी हिंदी लिपि और अनुच्छेद 343 से अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन तक उल्लिखित है। तो फ्रेंड्स, भाग सत्रह राजभाषा से संबंधित है।
नेक्स्ट है भाग अठारह। फ्रेंड्स, इसमें आपात उपबंध का उल्लेख किया गया है और आपात उपबंध फ्रेंड्स तीन सौ बावन से तीन सौ साठ। और फ्रेंड्स, इसमें राष्ट्रीय आपात अनुच्छेद तीन सौ बावन, राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन और वित्तीय आपात फ्रेंड्स तीन सौ साठ में उल्लिखित है। फ्रेंड्स, भाग उन्नीस, इसमें प्रकीर्ण का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद तीन सौ इकसठ से तीन सौ सड़सठ तक। फ्रेंड्स, अगला है भाग बीस, इसमें भाग बीस में संविधान का संशोधन, संविधान का संशोधन से संबंधित है और अनुच्छेद फ्रेंड्स तीन सौ अड़सठ संविधान संशोधन से संबंधित है। अगला है भाग इक्कीस, अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे तक। फ्रेंड्स, भाग बाईस, इसमें संक्षिप्त नाम प्रारंभ हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन का उल्लेख किया गया है और यह तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद में संबंधित है। फ्रेंड्स, इसके अलावा इम्पोर्टेंट GK डोज को देख लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। यह भी संविधान से संबंधित प्रश्न है। तो फ्रेंड्स, संविधान की सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो इसका सही उत्तर है नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी। नेक्स्ट है, आंध्र प्रदेश राज्य का गठन किस वर्ष किया गया? तो इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ तिरपन में। नेक्स्ट है, मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स, प्रत्येक वर्ष पच्चीस जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, संविधान सभा की प्रथम बैठक के अध्यक्ष कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा अस्थायी अध्यक्ष चुने गए फ्रेंड्स नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष चुने गए और अस्थायी अध्यक्ष ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद चुने गए। फ्रेंड्स, अगला है कारगिल दिवस का गठन किस वर्ष हुआ? तो छब्बीस जुलाई। फ्रेंड्स, कारगिल युद्ध पाकिस्तान के विरुद्ध छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ और उस टाइम से छब्बीस जुलाई को फ्रेंड्स कारगिल दिवस मनाने की शुरुआत की गई। अगला है भारत सरकार का प्रथम विधिक सलाहकार कौन होता है? तो फ्रेंड्स महान्यायवादी। महान्यायवादी का उल्लेख फ्रेंड्स अनुच्छेद छिहत्तर में है संविधान में, और महान्यायवादी की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं। फ्रेंड्स अगला है उद्देशिका प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देशिका प्रस्ताव को सर्वप्रथम पेश किया। अगला है प्रधानमंत्री के कर्तव्यों का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो फ्रेंड्स अनुच्छेद अठहत्तर, अनुच्छेद अठहत्तर में प्रधानमंत्री के कर्तव्यों का उल्लेख है। नेक्स्ट है भारत में संविधान सभा के निर्माण का आधार क्या था? कैबिनेट मिशन योजना उन्नीस सौ छियालीस। फ्रेंड्स अगला है प्रस्तावना में भारत शब्द कितनी बार उल्लेख हुआ है? तो दो बार। तो फ्रेंड्स ये सभी महत्वपूर्ण प्रश्न आपके किसी भी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड्स यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाला जो वीडियो हो आप तक पहुंचती रहे। तब तक मिलते हैं एक अगले वीडियो में। धन्यवाद।